हेलो दोस्तों कैसे है आप नए वीडियो में आपका स्वागर दे आज हम हैंड पाउच बनाएंगे तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं लेस्ट स्टार्ट देखिए यहाँ पे हम माउस शेप का हैंड पाउच बनाएंगे इसके लिए हमने एक मेन बॉड़ी का फैब्रिक लिया है राउंड शेप में और राइस बेक का कटिंग लिया है राउंड शेप में और एक लाइनिंग का फैब्रिक लिया है और इसको पूरे राउंड में सिल होने के बाद आपको एक्स्ट्रा है वो कट करना है अभी हमें फाइव सेंटिमेटर का एक पट्टी लेना है और इसको इस तरीके से फोल्ड करके एक पाइपिंग का दोरी बनाना है माउस का कान बनाने के लिए हमने इस तरीके से दो कटिंग लिए है और इसको एक दूसरे के उपर रखके आपको पूरा सिलाई करना है और एक छोटा सा छेद रखके उसके अंदर से उल्टा करना है देखिए गैस पूरा राउंड का सिलाई होने के बाद इस तरीके से आपको फोल्ड करना है और दोनों सैड में एन पॉइंट में आपको मार्क करना है अभी हमें आपको जीपर लेना है और जीपर का एक सैड कटिंग के एक सैड में अटेच करना है और जो हमने कान बनाए है उसको भी इस तरह के से अटेच करना है जिस तरह के से मैं आपको वीडियो में दिखा रहे हूँ और जो हमने piping का जो दोरी बनाए है वो उसको आपको end में अटेच करना है कि अगया है देखें गाइस यहां पर हमारा है वो रिडि हो गया है अब सोच रहे होंगे कि मैंने जीपर चेंज किया है इसके लिए मैं जो जीपर लगा था वो पहले वो तूट गया है इसके लिए मुझे चेंज करना पड़ा और अभी हमें जो माउस है उसके आइस बनाने है इसके लिए मैंने एक दो मनी लिया है ब्लैक कलर का और इसको इस तरह के से अटेच किया है देखिए गाज यहाँ पे अमारा माउस शेप का हैंड पाउच है वो रेडी हो गया है देखिए बहुत ही क्यूट लग रहा है अंदर की सैन में बहुत स्पेस भी है अब यहाँ पे बच्चों के लिए छोटा सा पैंसिल बॉक्स भी रेडी हो गया है नहीं तो अब इसके अंदर मेकप पाउच जैसा यूज कर सकते है यह बहुत ही बढ़िया तरिके से और क्यूट लग रहा है इस तरिके से आप अलग-अलग शेप के हैंड पाउच बना सकते हैं I hope आपका आच का मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और कमेंट्स करना और अगर आप मेरे चैनल पे नए विजिट करे हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं next video में तब तब कि लिए थेंस पो वाचिंग बाइ